हेलो फ्रेंड्स माला किचन स्टूडियो में आपका स्वागत है आज फिल्में लेकर आई हूं किचन की बैस्ट टीफ्स और ट्रेक्स जो आपको बहुत ही जादा पसंद आएगी अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीस लाइक और शेयर किजिएगा तो चलिए फ्रेंड् कित्ते जाते हैं डिस्ट उसके ए cidade क्यांथ हो जाती है और वह बिल्कुल ही कंदी हो जाती है और निचे के साहरी प्र। सारी जगे इसके अबर लगा देना है तो दीखें यहां मैं यह ले रही हूं बच्छ और इस ब्रश की सहिता से ना, मैं इस कोलगेट को सारी जगे लगा दूँगी तो आपको भी अच्छे से सारी जगे लगा देना है बिल्कुल नए असर कर देगा क्योंकि इसके उन्द जितना वी डस्ट है वो सारा का सारा इस कोलगेट से निकल जाएगा और क्योंकि हम इसके उपर पानी बगेरा तो यूज़ करनी सकते हैं आपको पता ही अगर हम पानी से इसको साफ करेंगे तो करण बगेरा लगने का ड़ल रहता है तो इसलिए ये टीप आप एक बार जबर फोलो कीजिएगा इससे बिल्कुल ये आपकी प्रेस साफ हो जाएगी और ज्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ेगा तो अब मैंने ये कपड़ा ले लिया है और ये देखें इसको अलके से साफ कर लूगी सारी जगे से जो भी सारा डस्ट है वो सारा इस कपड़े के उपर निकल जाएगा और यहाँ जो कोल्किट लगा वाइदा उसको भी मैं अच्छे से रगड़े के साफ कर दूगी अब मैं आपको दिखाती हूँ इसके निकलावा डस्ट यह देखें फ्रेंड कितना डस्ट इसमें से निकला है इस टिप को एक वार जगूफ हो लगी किजेगा आपको बहुत अच्छे लगेगी अगर ये टिप अच्छे लगे तो प्लीज इसको लाइक किजेगा तो चलत पहले इसका रेपर अटा लेंगे हम यहां मैंने नाइफ से इसका रेपर हटा दिया है इस सारा चाकू से आप अठा लेजिए यह असानी से हट जाता है तो यह देखें मैंने इसका रेपर अटा दिया है अब फ्रेंड मैंने लिया है कि स्केच पैन और इस स्केच पैन से इ आपने थी आउपर से नीचे तक को भी एक लाइन खेच लेनी है ऐसी दूसरी साइट भी लाइन खेच लेंगे एक लंबी सी उपर से लेकिन नीचे तक तो हमें ज़ाता नीचे तक नहीं खेचनी यह लाइन इस बात का आप दिहान रखनें अब फ्रेंड्स लाइन की दोनों तरफ न मैं डोट्स बना लूँगी इस से तो ये देखिए मैंने इस साइड भी डोट्स बना लिए है sketch pen से ऐसे ही line की दूसरी साइड भी न डोट बना लेंगे और जो पीछे की side line खिचे न वहाँ भी ऐसे ही हम डोट्स बना लेंगे पहले sketch pen से डोट्स बना लीजिए आप तो ये देखिए friends मैंने दोनों साइड डोट्स बना ली है इसके बाद आपको क्या करना है कोई भी knife या कुछ भी पेचकस बगेरा गरम कर लीजिए तो यहां मैंने ये पेचकस गरम कर लिया है और जहां ये डोट लगाया है ना इनके अंदर हमें hole करने है तो ये देखिए friends ये मैंने पेचकस गरम कर लिया है और इनसे मैं ये दोनों साइड जो डोट बनाए हैं इनमें मैं hole कर लूँगी अच्छे से तो ये देखे फ्रेंड्स मैंने ये दोनों साइड होल कर लिया है तो आप भी ऐसे ही होल कर लीजिए और उसके बाद क्या करना है मैं बताती हूँ अब फ्रेंड्स जो ये बीच वाली साइड है यहां भी हमें चार डोट लगाने हैं मैं यहां भी चार डोट लगा लूँगी इन दोनों के बीच में और ऐसे ही पीछे की साइड भी चार डोट लगा लिजिए और इन चार डोट के अंदर भी हम होल करेंगे तो ये मैं होल करके आपको दिखा देती हूँ जैसे पेचकस से मैंने वाले होल किये थे न ऐसे इनको भी होल कर लेंगे तो पेचकस की मदद से जो मैं हमने निशार बनाये थे ना स्केच पेंड से अब ये दोनों साइड मैंने होल कर लिया है तो ये देखें यहाँ भी होल कर लिया है और पीछे के साइट भी होल कर लिया है तो अब क्या करेंगे friends अब लेंगे चाकू और जो ये हमने sketchpin से line खीची है ना इन दोनों साइड से हमें इसको cut करना है तो फ्रेंस मेरे चाकू को गरम कर लिया है और उससे मैं इस बोतल को दोनों साइट से कट कर लूँगी तो फ्रेंस जब भी आप चाकू से ऐसे गरम चाकू से काम करें तो उस चीज का थोड़ा सा धिहान रखना कहीं आपके लगना जाए तो यहाँ भी मैं इस चाकू से अराम से इसको कट कर लूँगी तो ऐसे ही पहले एक साइट से कट करना है फिर दूसरी साइट से भी इसको कट कर लेना है तो ये देखिए friends मैंने ये दूनों साइट से cut कर लिया है अब मैं आपको बताती हूँ इसका कैसे यूज करना है आपको तो friends मैं आपको अब बताती हूँ आपको कैसे इस पोतल को यूज करना है तो यहाँ पर यह मैंने जाड़ो की stick लिए है आप इसकी जगे, तोटपीक वगेरा या फिर कुछ भी बड़ी straw वगेरा कुछ भी ले सकते है तो यहाँ मैंने चार-चार hold किये तो उनके इसाब से मैंने यहाँ पर 8 stick लिए है आप जितने hold करोगे ना उनके इसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो तो यहाँ क्या करना है, आपको लेनी है ऐसे धागे की reel जी हाँ और उनको इस stick में इस तरह से डाल कर बोतल कर खोल कर ऐसे लगा देना है तो इस तरह से आपको यह धागे की reel लगा देना है जैसे मैं करके दिखा रही हूँ एक होल से निकालनी है stick और बुसरी होल से निकालनी है तो ऐसी ही मैंने चार होल बनाया है तो चार मेरी जो धागे की reel वो इसके अंदर एक साइड आजाएगी और चार दूसरी साइड आजाएगी तो यह आपको लग रहा होगा कि यह तो निकल रही है stick तो आपको मैं इसका भी अभी जुगाड बताती हूँ आपको इसको कैसे रोकेंगे तो फ्रेंड्स एक के करके हम सारी reel लगा देंगे एक साइड और ऐसे ही चार जो reel है वो पीछे की साइड लगा देंगे तो फ्रेंड्स अब मैं बताती हूँ जो यह stick है न इसको जो बारवर निकल रही है कैसे रोकेंगे तो फ्रेंड्स अब क्या करें कि ताकि यह जो stick निकल रही है हमारी बारवर निकलेना तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ आपको क्या करना है आपको लेने है ऐसे rubber band तो friends आपको ऐसे rubber band लेने हैं और इनको इस side ऐसे करके खड़ा करके एक side से इस तरह से आपको rubber band लगा देना है तो ऐसे ही जो ये चारो रेल है मैं पहले इस side से चारो रेल में rubber band लगाऊंगी और इसी तरह दुसरी side भी हम rubber band लगा देंगे तो ये आपको मैं दिखाती हूँ friends rubber band लगा के तो ये देखिए friends ये मैंने दोनों side rubber band लगा दी है और जो हमारी अब ये extra जो stick निकल रही है न तो क्या करना है इनको हम cut कर देंगे तो ये देकिए canchi से ये एक side से भी मेंने cut कर लिये और दूसरी side से मैंने cut कर लिए है अब इसी side से ना जो दूसरी side हमने hole कर रखे थे तो वहाँ भी हमने चालरी लगानी है तो वहाँ भी हमें इसी तरह से और वोडवेनर की साइथा से इनको रोपना है अब उसके बाद क्या करना है बताती हूं तो आप मैं बताती हूं आबको इसको कैसे यूज़ करना है तो फ्रेंज इसको मैं बीच में से खोल लूँगी ये देखिए असानी से खुल जाता है और जो धागा हम मुझे यूज़ करना है न तो उस धागे को में बीचो बीच में हमने होल के न वहां से उसको निकल लेंगे जैसे कि मेरे को ये येलो रंग का धागा चाहिए यूज़ करने के लिए तो मैं इसको यहां से होल में से निकल लूँगे तो ये असानी से ही होल में से निकल जाता कोई दिक्कत नहीं होती है ज़्यादा तो ये देखिए मैंने यहां से इसको निकाल लिया है ऐसे ही जैसे ही आपको कोई भी धागा चाहिए उन्हें इस hall में से बाहर निकाल लेजिए और फिर क्या करना है friends उपर से इसको मैं बंद कर दूँगी तो ये देखिए friends इसको मैंने धकन लगा दिया अच्छे से आप भी बंद कर लेना और जितना मेरे को धागा चाहिए जैसे में को ये यलो रंगा धागा चाहिए तो मैं इसमें से निकाल लूँगी और यूज़ कर लूँगी और बापिस इसको रोल कर दूँगी तो ये friends हमारा बनकर हो गया है तियार एक धागे की ट्रेल का ओर्गिनाइजर तो इससे के होगा आपकी धागे ये टिप आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरू बताना अगर ये ओर्गिनाइजर आपको पसंद आया है तो प्लीज इसको एक बार जरू फोलो करना और अगर मेरे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब कर लेना मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट यूसफूल वीडियो में थैंक यू फूर वचिंग बाई बाई